लेकिन अब पैनल को दिखाइए। आप सबको good morning.
Sachin good morning. Sachin, आपकी ट्रेड क्या होगी?
Good morning Anuj ji, good morning Ashish ji, good morning everyone.
Good morning sir.
यहाँ पर बिकवाली करने की सलाह होगी एसबीआई पे। पिछले हफ्ते uh, जिस तरीके से इसने अपने ऑलमोस्ट तीन हफ्ते के गेन्स को you know engulf कर दिया था एंड uh, एक क्लोजिंग uh, इसने नेगेटिव you know establish की है अपने five week exponential moving average के नीचे। प्लस आरएसआई में जिस तरीके से क्रॉसओवर है वीकली चार्ट्स पे, तो मुझे लग रहा है ये जो मोमेंटम मिला है ये मोमेंटम और भी एक्सटेंड होना चाहिए। तो ऑन पुल बैक सेवन थर्टी फाइव तक मुझे लग रहा है यहाँ पर फ्रेश शॉर्ट्स आपको ऐड करने चाहिए। स्टॉप लॉस आपको सेवन फोर्टी फोर पे प्लेस करना है फिलहाल। On the down side immediate basis पे सात सौ बीस के आसपास का एक स्विंग बन सकता है, बट पोजिशनली मुझे लग रहा है सात सौ के पहले कोई मेजर फ्लोर नहीं है। तो पोजिशनल टारगेट होगा अराउंड सेवन हंड्रेड का, इंट्राडे टारगेट होगा अराउंड सेवन ट्वेंटी का। बिकवाली करनी है एसबीआई के फ्यूचर्स में सेवन फोर्टी फोर के स्टॉप लॉस के साथ।
हाँ, दिग्गज एसबीआई बिकवाली करने का कॉल सचिन की तरफ से आता हुआ। कोफोर्ज, आ, सचिन चार्ट या डेटा रेडी रखिएगा, आपके पास आऊंगा। हर्षदा, क्या अपडेट इसकी? सैटरडे को बोर्ड मीट होनी थी,
उस बोर्ड मीट में दरअसल बोर्ड ने अप्रूवल दे दिया है कि कंपनी 3200 करोड़ एक क्यूआईपी के जरिए रेस करती हुई दिखाई देगी। अब ये कब क्यूआईपी मार्केट में आएगा, किस प्राइस पर आना है, ये डिटेल्स आगे निकल कर आएंगे, लेकिन फंड रेज हो रहा है। ध्यान रखिएगा, कंपनी ने इनफैक्ट दो ऑप्शंस हो सकते हैं, या तो कंपनी अपने डेट को कुछ कम करना चाह रही है या फिर कंपनी कुछ एम एंड ए अपॉर्चुनिटीज ढूंढ रही है और उसके लिए उसको फंड्स की जरूरत है। कंपनी ने, आपको याद होगा, एफ वाई ट्वेंटी एट के लिए साफ कह दिया है कि वो दो बिलियन डॉलर तक का रेवेन्यू कमाएंगे। एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक एक बिलियन डॉलर अचीव कर चुके हैं। लास्ट क्वार्टर यानी कि थर्ड क्वार्टर रिजल्ट्स में कंपनी ने कहा था कि एफ वाई ट्वेंटी फोर में अभी भी डिमांड की सिचुएशन बेहतर होती नहीं दिखाई दे रही, उसमें पिकअप नहीं है। उसके बावजूद वो एफ वाई ट्वेंटी फोर से तेरह से सोलह परसेंट की ग्रोथ गाइडेंस मीट करने के लिए आ, सक्षम है, तो वो अचीव हो पाएगा। लेकिन आगे क्या डिमांड पिकअप है उसको लेकर विजिबिलिटी नहीं दिख रही थी कंपनी के सीईओ को। उसके बाद ऑफ कोर्स ये जो परसों बोर्ड बैठक हुई है, कंपनी अब फंड रेज कर रही है। देखते हैं आगे किस पर्पस के लिए दरअसल ये फंड जुटाए जा रहे हैं।
देखते हैं भाई। 3200 करोड़ रुपए क्यूआईपी रूट के जरिए जुटाएगी। सचिन वैसे बहुत पिटा हुआ स्टॉक है, कोफोर्ज लगातार दबाव में था। इनफैक्ट जब ये थर्सडे को अपडेट पर रिएक्ट कर रहे थे उस दिन भी अच्छा खासे प्रेशर में था। फिर उसके बाद फ्राइडे ऑनवर्ड्स, फ्राइडे को थोड़ी सी रिकवरी इंट्राडे में लौटी है। दमखम है इस काउंटर में, तेजी करने का मन बनाओगे इस पिटे हुए काउंटर में या नहीं?
आशीष जी डेफिनेटली एक सबसे बढ़िया कैंडिडेट है buy on declines you know strategy पे। एंड जैसे आपने मेंशन किया थर्सडे के सेशन में इसमें काफी you know बड़ी गिरावट हुई थी, बट इसने जो फ्लोर सेट किया था 5900 के आसपास का, आई थिंक वो फ्लोर अपने फ्लैट वेव करेक्शन का ही एक सपोर्ट बेस है। एंड वहीं पे एक बुलिश हैमर फॉर्मेशन एस्टैब्लिश हुआ है डेली चार्ट पे। एक अच्छी रिकवरी हुई थी 6100 के आसपास की। सो फ्राइडे के सेशन में भी एक अच्छा कॉम्प्लीमेंट्री साइन आया था कि कहीं जाकर ये जो गिरावट का माहौल है वो कहीं जाकर थम गया है, अच्छा एक बेस है 5900 से वहां से रिवर्सल हुआ है। तो मुझे लग रहा है इमीडिएट बेसिस पे 6300 तक की एक स्विंग you know comfortably बननी चाहिए। तो एक हेल्दी you know trend में रहा है, uh, एक स्ट्रक्चरल बुल रन में है। एंड जिस तरीके से फिलहाल यहाँ पर पैटर्न्स एग्जिबिट हो रहे हैं, मुझे लग रहा है 5900 का जो फ्लोर है ये अच्छी तरह मेंटेन होगा इस वोलेटिलिटी में। And on the higher side 6300 से लेके 6600 तक की भी यहाँ पर तेजी बन सकती है अगले कुछ हफ्तों में। तो डेफिनेटली यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह होगी ऑन अ डिक्लाइन। स्टॉप लॉस आपको 5920 पे लगाना है on a positional basis. And on the higher side 6300 के बाद मुझे लग रहा है लॉन्ग पोजीशन आपको रिव्यू करने चाहिए।
बहुत बढ़िया, बाय ऑन डिप्स का एक परफेक्ट कैंडिडेट आपकी स्क्रीन पे। पिटा हुआ स्टॉक था, अब लग रहा है लेकिन दम खा गिरावट आए तो एक्यूमुलेट करिएगा। ये स्टॉक छियासठ सौ तक जाने की कर रहा है तैयारी। यह है खबर, और खबर के बाद किस तरह की स्टॉक की। आईसीआईसीआई बैंक का प्लीज चार्ट स्क्रीन पर रखिएगा। बैंक सचिन आपके रडार पे थे, हालांकि आपका तो सेल का मूड था, फिर भी आप चार्ट रेडी रखना आईसीआईसीआई बैंक की। नोमुरा की दरअसल बैंक्स पे एक रिपोर्ट थी जिसमें बाय कॉल है आईसीआईसीआई बैंक पे 1225 के लक्ष्य के साथ उतर रहे हैं अब वो। वो कह रहे हैं लिक्विडिटी तो खैर नियर टर्म में मैनेजमेंट एक्सपेक्ट कर रहा है टाइट रहेगी, लेकिन वो हालात यहां से ग्रेजुअली इंप्रूव होने, होते हुए नजर आएंगे। वो कह रहे हैं हालांकि सब कुछ ऐसे ही कंप्रेशन कह रहे हैं मार्जिन में शायद आपको Q3 की तरह Q4 में ही देखने को मिलेगा 10 बेसिस पॉइंट्स के आसपास का, पर सारे समीकरण को भापने के बाद भी उनको पसंद आ रहा है ये स्टॉक 1225 के लक्ष्य के लिए। भाई सचिन, ये सिर्फ सरकारी बैंक्स को लेकर मूड उखड़ा हुआ है आपका कि बैंकिंग एज अ स्पेस को लेकर? आईसीआईसीआई बैंक कैसा प्लेस नजर आता है?
देखिए आशीष जी, क्लियरली अगर हम ओवरऑल स्पेस को डाइसेक्ट करें तो वहां पर काफी सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो अभी भी you know दबाव में है, बट बारिंग आईसीआईसीआई बैंक जहां पर एक higher top higher bottom sequence या फिर बुलिश सीक्वेंस इसने कंटिन्यू रखी है पिछले तीन महीनों से। एंड uh, इस सीरीज में भी uh, जिस तरीके से बिल्टअप अभी तक है, कहीं पर भी यहाँ पर फ्रेश शॉर्ट्स के संकेत अभी तक आए नहीं है। uh, जो डिक्लाइन हुई है अपने लाइफ हाई से वो भी काफी ग्रेजुअल है। And despite of market volatility इसने अपने शॉर्ट टर्म एवरेजेस के ऊपर काफी अच्छी तरह you know बिल्टअप्स रखे हुए हैं। तो आई थिंक ओवरऑल स्ट्रक्चर इसका अभी भी हेल्दी है। एंड uh, जिस तरीके से स्ट्रक्चर है, अगर मार्केट यू नो वोलेटिलिटी की वजह से थोड़े से अगर स्लिपेजेस आते भी है तो मुझे लग रहा है वहां पर एक अच्छा मौका होगा।
थाउजेंड फिफ्टी, थाउजेंड फोर्टी के आसपास एक अच्छा कॉन्फिडेंट फ्लोर ही नजर आ रहा है। वीकली चार्ट्स पे इसी पर्टिकुलर लेवल के आसपास एक बुलिश फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ था, जिसके प्राइस टारगेट्स लगभग अराउंड यू नो बारह सौ, बारह सौ बीस के आसपास ही कोइंसाइड हो रहे हैं। तो सलाह तो यही होगी, यू नो जिस तरीके से स्ट्रक्चर है यहाँ पर बाय ऑन डिक्लाइंस की रणनीति कंटिन्यूड रखे। On the lower side stop loss आप थाउजेंड थर्टी के आसपास प्लेस कर सकते हैं on a weekly closing basis. And अगर डिप्स मिलते भी है तो आई थिंक थाउजेंड फिफ्टी एक अच्छा फ्लोर है, डिपेंडेंट फ्लोर है, जहां पर अग्रेसिव लॉन्ग पोजीशंस बनाई जा सकती है। पोजिशनली मुझे लग रहा है ये बारह सौ बीस, बारह सौ चालीस के ट्रेजेक्टरी को जल्दी ये हिट कर देगा।
यार टेक्निकली भी साउंड है, बारह सौ, बारह सौ बीस की ट्रेजेक्टरी जल्दी हिट कर देगा और कोटक के टारगेट्स भी फंडामेंटली बारह सौ पचास के आसपास, ज्यादा समय शायद ना लगे। सचिन को भाई आईसीआईसीआई बैंक पसंद आ रहा है, खरीदारी करने का मन है, गिरावट में एक्यूमुलेट करते चलिएगा इस स्टॉक को।
माफ कीजिएगा सचिन, आपका ट्रेड?
देखिए यहाँ पर टोरेंट फार्मा ने काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट बेस था अराउंड ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के आसपास का, वो इसने ब्रीच किया है। एंड काफी दिनों तक यू नो एक अच्छा higher top higher bottom sequence यहाँ पर नजर आ रहा था, तो मुझे लग रहा है कहीं जाकर डेवलपमेंट्स थोड़े से ट्रेंड रिवर्सल के आ रहे हैं। तो यहाँ पर बिकवाली करने की सलाह होगी। टोरेंट फार्मा के फ्यूचर में एक ओपन हाई भी इसने एग्जिबिट किया है छब्बीस सौ, you know, twenty six zero four point seventy का। तो I think stop loss you know थोड़ा सा क्रिटिकल होगा। छब्बीस सौ दस के स्टॉप लॉस के साथ मुझे लग रहा है पुल बैक पे यहाँ पर बिकवाली करनी है। इमीडिएट बेसिस पे एक अच्छा डिप आ सकता है लगभग अराउंड पच्चीस सौ लेवल के आसपास का। सो फ्रेश शॉर्ट्स ऐड किए जा सकते हैं टोरेंट फार्मा के फ्यूचर में।
ओके।
और पेन है इस वक्त। अच्छा, एक बार आप एक स्टॉक लेके आइए, दैट्स एशियन पेंट्स। एशियन पेंट, अब मैं थोड़ा सा डिस्कशन करूंगा इसके बारे में, लेकिन पहले एशियन पेंट से बात कर लेते हैं। टेक्निकली सचिन, आपका व्यू क्या बन रहा है एशियन पेंट्स? एक ऐसा दौर भी आया, ये आई थिंक फरवरी मार्च का मिड हाफ, मिड हाफ तक, जब पिडिलाइट ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग पुल बैक दिया, अपनी ऑल टाइम हाई ट्रेजेक्टरी को छुआ, लेकिन उस दौरान एशियन पेंट सरेंडर कर रहा था। Even the shortest moving average ten twenty day cross नहीं कर पा रहा। इसकी ये अंडर परफॉर्मेंस, इसकी ये वीकनेस क्या रिफ्लेक्ट कर रही है, और कोई ट्रेड पर्सपेक्टिव अगर आपका हो तो बताइएगा एशियन पेंट्स पे।
वीरेंद्र जी, यहाँ पर डिस्क्लोजर देना चाहूंगा। थोड़ी देर पहले ही हमने हमारे क्लाइंट्स को यहाँ पर एक बेरिश व्यू लेने की सलाह दी है एंड अट्ठाईस, उनतीस सौ का जो पुट ऑप्शन है वो, वो खरीदना है। जैसे आपने जिक्र किया, एक clear low top low bottom sequence है। एक अच्छा प्रयास यहाँ पर हुआ था, एक पुल बैक नजर आया था सत्ताईस सौ पचास के बेस बनाने के बाद, बट अपने short term averages five and twenty के आसपास ही वापस थोड़ा सा फिजल आउट हो रहा है। तो डेली चार्ट्स पे तो क्लियरली एक फ्रेश बेरिश पेनेंट का ब्रेकडाउन है, जिसके प्रोबेबल टारगेट्स लगभग अराउंड ट्वेंटी एट हंड्रेड के आसपास प्लेस्ड है, तो मुझे लग रहा है यहाँ पर जो वीकनेस है मोमेंटम के लिहाज से वो कंटिन्यूड रहेगी। ड्यूरिंग the day अट्ठाईस सौ के आसपास का एक स्विंग बन सकता है। पोजिशनली मुझे लग रहा है वापस जो सत्ताईस सौ पचास के आसपास का बेस था वो भी रिविजिट होने की प्रोबेबिलिटी नजर आ रही है, जिस तरीके से इसका वीकली आरएसआई प्लेस्ड है। तो मुझे लग रहा है यहाँ पर शॉर्ट पोजीशंस बनाने में कोई हर्ज नहीं है। फ्यूचर्स के लिहाज से अट्ठाईस सौ सत्तर के स्टॉप लॉस के साथ ये शॉर्ट्स मेंटेन किए जा सकते हैं।
हम्म बिल्कुल। तो सचिन शुरुआत करते हैं आपका सस्ता ऑप्शन ट्रेड।
अनुज जी, यहाँ पर टाइटन का स्ट्रक्चर थोड़ा सा you know sideways to negative हो रहा है एंड जिस तरीके से ओवरऑल इसके डेटा डेवलपमेंट है, मुझे लग रहा है एक फ्रेश ब्रेकडाउन की तैयारी हो रही है। थर्टी सिक्स हंड्रेड का जो मेजर सपोर्ट है मुझे लग रहा है वो भी ब्रेक हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर थर्टी सिक्स हंड्रेड का ही पुट ऑप्शन यहाँ पर खरीदना चाहिए, जो लगभग अराउंड फिफ्टी वन सिक्सटी के आसपास फिलहाल ट्रेंड हो रहा है। स्टॉप लॉस आप लगभग अराउंड थर्टी एट के आसपास प्लेस करें। इंट्राडे में पहला टारगेट होगा अराउंड सिक्सटी एट तक का, बट पोजिशनली मुझे लग रहा है नाइन्टी सिक्स तक you know ये होल्ड किया जा सकता है। थोड़ा सा मुझे लग रहा है यहाँ पर डेटा साइडवेज you know बन रहा था, बट जिस तरीके से प्राइस में एक ब्रेकडाउन एक्सपेक्टेड है तो मुझे लग रहा है काफी बड़ा शिफ्ट नजर आना चाहिए। तो खरीदारी करनी है टाइटन के थर्टी सिक्स हंड्रेड के पुट ऑप्शन।
ओके, टाइटन के पुट ऑप्शन में खरीदारी करनी है। रचना
आ, मेरे स्क्रीन पे एक स्टॉक बहुत देर से अपीयर हो रहा था और क्योंकि अब इस कार्यक्रम के अंतिम चरण में हम बिल्कुल थोड़ा इसको भी देख लेते हैं। That's astral. Astral आज सचिन प्लेसमेंट कैसी लग रही है आपको? पिछले तीन दिन से छोटे से एक पुल बैक मोड में है और आज बार बार अटेम्प्ट कर रहा है अपने पिछले दो सेशन की हाईएस्ट ट्रैजेक्टरी को पार करने का। आपका व्यू सचिन इस वक्त इस पर?
देखिए यहाँ पर थोड़ा सा साइडवेज ही नजर आ रहा है। इनफैक्ट इमीडिएट बेसिस पे टू थाउजेंड सिक्सटी फिफ्टी के आसपास एक क्लस्टर रेजिस्टेंस है। I think वो निकलने के बाद थोड़ी ट्रेजेक्टरी क्लियर होगी इक्कीस सौ के मूव के लिए। And on the lower side नीचे सपोर्ट भी I think दो, दो हज़ार बीस के आसपास प्लेस्ड है। तो I think एक you know range breakout होने दीजिए आइदर साइड एंड उसके बाद मुझे लग रहा है मोमेंटम चेस करने में मजा होगा। अदरवाइज जैसे मार्केट अभी भी लॉक्ड इन है अपने प्रीवियस डे स्विंग रेंज के अंदर, तो I think यहाँ पर भी काफी सिमिलर डेटा है। तो एक लेवल बेस्ड ट्रेड रखे। ब्रेकडाउन अगर होता है दो हज़ार बीस के नीचे उसके बाद शॉर्ट्स प्रेफर करें। And on the higher side दो हज़ार साठ का लेवल इंपॉर्टेंट होगा। अगर वो ब्रेकआउट होता है तो प्रेफरेबली लॉन्ग थोड़े से कंसिडर किए जा सकते हैं।
चीज क्लियर है आज।
ब्रेक इन द सेंस हम एक ट्रांजिशन कर रहे हैं अब अगले कार्यक्रम की तरफ और दस कदम दार ट्रेड लेके आएंगे और इस कार्यक्रम से हमारे साथ सचिन और आशीष अगले कार्यक्रम में भी जाएंगे। बाकी प्रकाश सर, रचना जी, मानस, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। राजेश सतपुते जी इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए और सभी स्टॉक्स और इंडस्ट्रीज में बैठने के लिए। आइए शिरकत करते हैं दस कदम दार ट्रेड में।
उससे पहले एक मार्केट का एक बेसिक हाल बताते हैं और बताते हैं कौन कौन रहने वाला है हमारे साथ शो में। आशीष बहेती और सचिन पिछले शो से हमारे साथ बने हुए हैं और उसके अलावा हम बात करेंगे अमित सेठ से और रुचित जैन से। और आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बिग मार्केट वॉइसेस में हमारे साथ एक गेस्ट जुड़ने वाले हैं। इंडिया आइडिएशन कॉन्फ्रेंस ये हो रही है एक मोतीलाल ओसवाल की, तो उसकी साइडलाइन से, मतलब उस कॉन्फ्रेंस से जस्ट पहले।
सचिन जी, आपके दो ट्रेड्स।
देखिए वीरेंद्र जी, मुझे लग रहा है जब तक 22,120 के ऊपर निफ्टी ट्रेंड नहीं होता तब तक आई थिंक थोड़ा सा प्रेफरेंस सेल ऑन राइज की रणनीति पे ही देना है। एंड uh, जिस तरीके से वोलेटिलिटी है, ज़्यादा ट्रेड्स यू नो के साथ एक्सपेरिमेंट नहीं करना है। uh, मुझे लग रहा है यहाँ पर जो हमने दो ट्रेड्स डिस्कस किए थे प्रीवियस शो में, एक था एशियन पेंट्स का, और मुझे लग रहा है वहाँ पर अभी भी फ्रेश शॉर्ट्स ऐड करने चाहिए। जिस तरीके से स्ट्रक्चर है, लगभग मुझे लग रहा है 2750 तक की एक स्विंग बन सकती है। तो यहाँ पर फ्रेश शॉर्ट्स प्रेफर होंगे एशियन पेंट्स में। डिस्क्लोजर होगा कि हमने हमारे क्लाइंट्स को भी ये रिकमेंडेशन दी है। And on the higher side stop loss आप लगभग जो एक ओपन आई बनाया था 2870 के आसपास का, तो आई थिंक 2872 के स्टॉप लॉस के साथ ये शॉर्ट्स कंटिन्यू रखें। trading के लिहाज से इंट्राडे में ही मुझे लग रहा है सत्ताईस सौ सत्तर, सत्ताईस सौ पचास के आसपास के स्विंग भी बन सकते हैं। जो सेकेंड ट्रेड हमने डिस्कस किया है वो है एसबीआई का सुबह। एंड जिस तरीके से अभी भी डेटा प्लेस्ड है अपने शॉर्ट टर्म एवरेजेस के नीचे ही ये ट्रेंड हो रहा है। फ्यूचर्स में लगभग अभी प्राइस एक्शन अनफोल्ड हो रही है 733, 734 के आसपास की। तो जो सुबह हमने एक स्टॉप लॉस दिया था 744 का, वो अभी भी इंटैक्ट है। तो इसी पर्टिकुलर स्टॉप लॉस के साथ फ्रेश शॉर्ट्स ऐड करने की सलाह होगी 710 के टारगेट के लिए।